Hello dear students, आप सभी का INDIAEDUCATIONHUB के यूट्यूब चैनल पर मैं स्वागत करती हूँ। दोस्तों, ग्रेजुएशन कंप्लीट होने के बाद सभी विद्यार्थियों के मन में ये कन्फ्यूजन रहता है, ये डाउट रहता है कि वो आगे किससे पढ़ाई करें, कौन सा ऐसा कोर्स है जो उनके करियर के लिए भी बेस्ट रहेगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं LLB 3 year course के बारे में। बहुत अच्छा कोर्स है allahabad university में। आप इसकी तैयारी कैसे कर सकते हैं, पेपर पैटर्न कैसा होता है, सभी से संबंधित जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कौन से विद्यार्थी इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे पेपर पैटर्न में इस बार कितना बदलाव आपको देखने को मिलेगा, नेगेटिव मार्किंग होती है या नहीं होती है, फॉर्म फीस क्या है, और इसके लास्ट में अब हम ये भी जानेंगे कि आपका syllabus क्या होता है। तो आप सभी हो जाइए तैयार। सबसे पहले हम बताने वाले हैं कि आपके जो फॉर्म की लास्ट डेट है वो क्या है, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थियों को बार बार ये क्वेश्चन आता है कि फॉर्म की लास्ट डेट क्या है। तो देखिए, आपको लास्ट डेट का वेट नहीं करना है। आज से आपके फॉर्म के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहे हैं। लास्ट डेट 3 तारीख है और ऑनलाइन जो है आप फ़ीस डिपॉजिट करते हैं, फ़ीस जमा करेंगे तो वो भी लास्ट डेट यहाँ पर रखी गई है। ये थे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स जो आपको पता होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर जो आपकी न्यूनतम अर्हता मतलब कह लें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखी गई है वो है कि आप जो है पास आउट होने चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से और किसी भी स्ट्रीम से। मतलब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आप जो है साइंस पढ़ ले या फिर कॉमर्स या आर्ट्स, ऐसा किसी एक विशेष स्ट्रीम के लिए रखा गया है। अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। इसके साथ ही अगर हम बात करें परसेंट की, तो कैटेगरी वाइज यहाँ पर परसेंट आपको पता ही होगा अलग-अलग रखा जाता है। जैसे कि जनरल के लिए 45%, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 42%, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 40%। ये बहुत ही न्यूनतम आपके जो हैं कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थी। दूसरी जो प्रमुख बात है वो है ऑनलाइन फॉर्म फीस आपकी कितनी होगी। तो जनरल कैटेगरी के लिए 800 रखी गई है और 600 मतलब 600 रुपये रखे गए हैं अनरिजर्व ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट के लिए। और इसके आगे बढ़ते हैं तो 400 जो फीस है वो रखी गई है एससी, एसटी और पीएच कैंडिडेट के लिए। ये है आपकी फॉर्म फीस। तो आप इस वीडियो को बहुत ही अच्छे से ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर हम आपको सभी जानकारी दे रहे हैं। INDIAEDUCATIONHUB का एक ही जो है उद्देश्य है दोस्तों कि सभी विद्यार्थियों तक सटीक इन्फॉर्मेशन पहुंचाना। बहुत सारे जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनके पास जो है इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पाती है, वो फॉर्म एप्लीकेशन नहीं भर पाते और आगे एंट्रेंस की तैयारी नहीं कर पाते हैं। तो हमारा मात्र ये उद्देश्य है कि आप किसी एक जो है बेहतर कोर्स की तैयारी करें, अपने करियर को जो है बहुत अच्छा बनाए, बेस्ट बनाए। तो हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह से अगर आपको कोई भी अपडेट चाहिए, हमने आपको बी एच यू एंट्रेंस से रिलेटेड भी लगातार अपडेट दी है। अगर आप अन्य यूनिवर्सिटी से संबंधित जानकारी भी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें दोस्तों पेपर पैटर्न की, तो यहाँ पर दिया हुआ है आपका जो पेपर है वो 150 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, मतलब आपको 150 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपको समय दिया जाएगा 2 घंटे का। पेपर जो आपका 3 पार्ट में होगा, आगे हम बात करने वाले हैं वो 3 पार्ट कौन से हैं, और ईच क्वेश्चन 2 मार्क्स, मतलब अगर आप 150 से मतलब 150 क्वेश्चन पूछ रहा है, ईच क्वेश्चन 2 मार्क्स, मतलब 300 आपका टोटल मार्क्स का ये पेपर रहने वाला है।
और यहाँ पर सीट में रिजर्वेशन भी होती है, ठीक है, ऐसे ऐसे कैंडिडेट के लिए, पीएच कैंडिडेट के लिए। और अगर आपने एनसीसी किया है तो यहाँ पर आपको जो है five percent shall be added on course obtained आपका किया जाएगा। इसी तरह से कश्मीर माइग्रेंट के लिए भी, फॉरेन नेशनल जो हैं उन सभी के लिए, स्पोर्ट्स कोटा के लिए भी थोड़े थोड़े आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे कि रिजर्वेशन उनके लिए रखा जाता है। चलिए अब हम जिसका आप बहुत ही वेट कर रहे थे पेपर पैटर्न का, उस पर अब हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप साफ-साफ देख सकते हैं कि आपका पेपर पैटर्न ऑफ एडमिशन दिया हुआ है कि the law admission test shall be two hour duration, the test shall be consist of 150 question of 300 marks. इसको तो हमने पहले ही देख लिया था। syllabus आप डिटेल जानकारी लेना चाहते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहला जो आपका पार्ट है वो है लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन। यहाँ पर आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप, आपको अटेम्प्ट भी दोनों क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि किसी एक लैंग्वेज का आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, दोनों लैंग्वेज से आपको क्वेश्चन पच्चीस पच्चीस पूछे जाएंगे। पार्ट टू की हम बात करें तो ये है आपका जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर। जनरल अवेयरनेस में भी आपका सबसे पहले अगर हम बात करें तो पॉलिटिकल साइंस आपको बहुत अच्छे से पढ़ के जाना है, ठीक है। हिस्ट्री से, जियोग्राफी से भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये सभी आपका जनरल अवेयरनेस में आता है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगी कि INDIAEDUCATIONHUB ने आपको लगातार प्रैक्टिस सेट कराई है, तो आप हमारे प्रैक्टिस सेट देख सकते हैं, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। यूट्यूब वीडियो अगर आप हमारी देखते हैं तो वहाँ पर आपको पूरी प्लेलिस्ट तैयार मिलेगी, जहाँ पर जाकर आप जनरल सॉरी जनरल अवेयरनेस की पूरी तैयारी कर सकते हैं। और इसके साथ ही सर आपको करंट अफेयर की भी वीडियो प्रोवाइड करते हैं, तो उसे आप देख सकते हैं। लगभग आपकी जितनी भी अलग-अलग यहाँ पर टॉपिक वाइज, सब्जेक्ट वाइज आपको जो भी पूछा जाता है वो सभी वीडियो आपको मिल जाएंगे, तो आप वो वीडियो को देख सकते हैं और अपनी जो है तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पार्ट थ्री में आपका रीजनिंग, मेंटल एबिलिटी और लीगल एप्टीट्यूड, मतलब रीजनिंग और मैथ से संबंधित आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए यहाँ पर देख लीजिए लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन में क्या आता है, मैं आपको जल्दी जल्दी बता देती हूँ, ठीक है। मतलब ग्रामर से संबंधित जितने भी आपके होते हैं, जैसे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गए, स्पेलिंग हो गए, आइटम्स हो गए, फ्रेजेस हो गए, ये सभी आपके क्वेश्चन आते हैं इंग्लिश में। हिंदी में ऐसे ही आपके समानार्थी, विलोम, वाक्यांश और मतलब लोकोक्ति या मुहावरे, इन सभी से संबंधित आपको प्रश्न पूछे जाते हैं। जो आपका सेकंड है जनरल अवेयरनेस, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, history, geography, environment, Indian culture, इन सभी से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। रीजनिंग का यहाँ पर आप देख सकते हैं कि mental ability, logical, mathematics, analysis, ये सभी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये आपका तो था कि तीनों पार्ट से आपको क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। यहाँ पर आप पूरा स्ट्रक्चर देख सकते हैं। यहाँ पर एक बात अच्छी है कि इन्होंने बताया है कि कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन से आपके पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें से आपका पच्चीस हिंदी और पच्चीस इंग्लिश रहेगा। और जनरल अवेयरनेस की और करंट अफेयर की बात करें तो यहाँ से भी आपके पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। रीजनिंग और मेंटल एबिलिटी से भी आपके पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। INDIAEDUCATIONHUB ऐप आप ज़रूर डाउनलोड करें अगर जो विद्यार्थी इस बार LLB entrance crack करना चाहते हैं तो। आपको यहाँ पर notes, PDF, study material, video सभी मिलने वाले हैं हमारे ऐप पर। तो अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया हुआ है, उस पर आप संपर्क करके अधिक जानकारी ले सकते हैं। हमने आपको पूरी प्रवेश प्रक्रिया की तैयारी बहुत अच्छे से कराई है। और तो जो विद्यार्थी अभी भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनके पास आखिरी जो है मौका है, चांस है, आप एडमिशन ले सकते हैं और अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी आपके पेपर पैटर्न की। आपको वीडियो अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सभी दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. नमस्कार।